Welcome everyone. Welcome to the last part of this series. Tenses की सीरीज़ जो हमने स्टार्ट की थी उसका आज आखिरी पार्ट है। इस पार्ट में हमने जो बचा हुआ हमारा टेंस है जो कि है परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस, इसको हम कवर करेंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं इसकी भी तीन टाइप है, present perfect continuous tense, past perfect continuous tense and future perfect continuous tense. ये टेंसेस हमको ये बताते हैं कि कोई काम प्रेजेंट में होता आ रहा है, पास्ट में होता आ रहा था और फ्यूचर में होता आ रहा होगा। इस चीज़ को ये परफेक्ट टेंसेस डिफाइन करते हैं। ठीक है, कोई काम होता आ रहा है, होता आ रहा था या होता आ रहा होगा, इस चीज़ को परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस जो है बताते हैं। साथ ही साथ ये टेंसेस हमको ये भी बताते हैं कि कोई काम कब से होता आ रहा है, ठीक है, किस टाइम से होता आ रहा है, कितने टाइम तक चलता रहा ये काम, ठीक है, कितने टाइम से हो रहा है, टाइम की ड्यूरेशन और टाइम का शुरुआती पॉइंट। ये यानी कि ये टेंसेस हमको टाइम डिफाइन करते हैं। ये टेंसेस जो है टाइम को डिफाइन करते हैं कि कोई काम किस समय से शुरू हुआ, किस टाइम से शुरू हुआ और कितने टाइम के लिए कोई काम चल रहा, कितने टाइम के लिए कोई काम चला। ठीक है, तो बेसिकली ये सेंटेंसेस टाइम को भी डिफाइन करते हैं। अब टाइम को डिफाइन करने के लिए इन टेंसेस में हम दो वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं और वो कौन से है? एक है सिंस, दूसरा है फॉर। एक है सिंस और दूसरा है फॉर। अब ये दोनों भी वर्ड सिंस और फॉर, ये दोनों भी वर्ड टाइम को डिफाइन करते हैं, पर अक्सर हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि कब सिंस का इस्तेमाल करें और कब फॉर का इस्तेमाल करें। तो आगे बढ़ने से पहले हम पहले इस कंफ्यूजन को दूर कर लेंगे, इस डाउट को पहले हम क्लियर कर लेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो ये जान लो कि सिंस जो है हमें किसी भी काम का शुरुआती समय, शुरुआती टाइम बताता है, यानी कोई काम किस टाइम पर शुरू हुआ उस वक्त हम सिंस का इस्तेमाल करते हैं। और जब हमको ये बताना हो कि कोई का, काम किस टाइम, कितनी ड्यूरेशन, कितने वक्त से हो रहा है, ठीक है, कितनी ड्यूरेशन और कितने वक्त से हो रहा है, उस वक्त हम फॉर का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, जब हमको किसी काम का शुरुआती पॉइंट बताना हो तब हम सिंस का इस्तेमाल करते हैं, और जब हमें किसी काम की ड्यूरेशन बतानी हो कि कितने वक्त से ये काम चल रहा है, तब ड्यूरेशन के वक्त हम फॉर का इस्तेमाल करते हैं। इसको और आसानी से समझने के लिए दो दो एग्जाम्पल देती हूँ मैं आपको। पहला एग्जाम्पल है I have been teaching since 2016।
मैं 2016 से पढ़ाती आ रही हूँ। अब इस सेंटेंस में देखो कि मैंने ये बताया कि मैंने अपने, अपनी टीचिंग कब स्टार्ट की, उसका शुरुआती पॉइंट बताया मैंने। शुरुआती पॉइंट कब था? 2016। 2016 जो है वो मेरे टीचिंग करियर का शुरुआती पॉइंट, यानी टाइम की शुरुआत कब हुई, इस टीचिंग की शुरुआत कब हुई, 2016। तो शुरुआती पॉइंट आया इसलिए मैंने सिंस का इस्तेमाल किया। अब दूसरा सेंटेंस देखो, I have been teaching for three years. अब यहाँ पर मैं थ्री इयर्स बोल रही हूँ, यानी मैं काम की शुरुआत नहीं बता रही हूँ, काम की ड्यूरेशन बता रही हूँ। ठीक है, मैं कब से पढ़ा रही हूँ, मैं तीन सालों से पढ़ा रही हूँ। यहाँ पर काम का शुरुआती पॉइंट डिफाइन नहीं हुआ, बल्कि काम की ड्यूरेशन बताई गई कि कितने समय से काम हो रहा है। ठीक है, तो ज-, इसलिए यहाँ पर मैंने सिंस का इस्तेमाल ना करते हुए फॉर का इस्तेमाल किया। तो जब हम किसी काम का शुरुआती पॉइंट बताते हैं तब हम सिंस का इस्तेमाल करते हैं, और जब हम किसी काम की ड्यूरेशन को बताते हैं तब हम फॉर का इस्तेमाल करते हैं। इस डाउट को हमने क्लियर कर लिया। अब हम बढ़ते हैं हमारे परफेक्ट टेंसेस की तरफ। ठीक है, इन तीनों को अब हम सीखेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे Present Perfect Continuous Tense को। Present Perfect Continuous Tense हमको ये बताते हैं कि प्रेजेंट में कोई काम होता आ रहा है। उसका फॉर्मूला है सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब, जो कि है हैव और has, plus been plus verb with I N G plus since या फॉर। सिंस या फॉर दोनों में से किसी एक चीज़ का इस्तेमाल करेंगे हम, प्लस टाइम। ठीक है, अब यहाँ पर सब्जेक्ट देखने से पहले यहाँ पर दो हेल्पिंग वर्ब को देख लो, एक है हैव, दूसरा है हैज़। हैव का इस्तेमाल हम तब करेंगे जब सब्जेक्ट में आई, यू, वी या दे आएगा। जब भी सब्जेक्ट में आई, यू, वी, दे आएगा तब हम हैव का इस्तेमाल करेंगे, और जब भी सब्जेक्ट में ही, शी या इट आएगा हम हैज़ का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, तो अब यहाँ पर मैं लिख रही हूँ आई, मेरा सब्जेक्ट मैंने ले लिया आई, तो मैं यहाँ से हेल्पिंग वर्ब लूँगी हैव, जैसा कि मैंने बताया था। अब बीन को मैं जैसे कि वैसे फॉर्मूले से कॉपी कर लूँगी। अब वर्ब विद I N G हमें वी फोर इस्तेमाल करना है। ठीक है, मैं यहाँ, अ, वर्ब ले रही हूँ टीच, जिसको मैं वी फोर बनाने के लिए I N G add करूँगी तो वर्ब हो जाएगा teaching. I have been teaching. अब यहाँ पर अगर मैं मेरे काम की, मेरे टीचिंग की स्टार्ट, मैं कब से स्टार्ट कर रही, मैंने कब स्टार्ट किया था ये बताऊंगी तो मैं सिंस का इस्तेमाल करूंगी, या फिर अगर मैं सिर्फ अपनी टीचिंग की ड्यूरेशन बता रही हूँ तो मैं फॉर का इस्तेमाल करूँगी। हम दोनों का इस्तेमाल कर कर देखते हैं। I have been teaching since 2016. मैं 2016 से पढ़ाती आ रही हूँ। I have been teaching since 2016. 2016 में मैंने अपने अपनी टीचिंग का करियर स्टार्ट किया था। यहाँ पर मैंने अपने काम का स्टार्टिंग पॉइंट मेंशन किया है, इसलिए मैंने सिंस का इस्तेमाल किया। अगर मैं स्टार्टिंग पॉइंट मेंशन ना करते हुए टाइम की सिर्फ ड्यूरेशन बताऊँ, तब मैं फॉर का इस्तेमाल करूँगी। फॉर के साथ भी एग्जाम्पल देख लेते हैं हम लोग। I have been teaching for four years. मैं चार सालों से पढ़ाती आ रही हूँ। अब यहाँ पर स्पेसिफिकली मेंशन नहीं किया गया है कि कौन से चार साल, ठीक है, मैंने ईयर्स मेंशन नहीं किया कि कब से स्टार्ट हुआ, स्टार्टिंग पॉइंट मेंशन नहीं किया, बस ड्यूरेशन बताई गई है, ठीक है। तो जब हम ड्यूरेशन बताएंगे तब हम फॉर का इस्तेमाल करेंगे, और जब हम किसी काम का स्टार्टिंग पॉइंट बताएंगे तब हम सिंस का इस्तेमाल करेंगे। ये सेंटेंस हमको ये बता रहा है कि कोई काम होता आ रहा है, जैसे मैं 2016 से पढ़ाती आ रही हूँ, ठीक है, यानी प्रेजेंट में ये काम अभी भी चल रहा है, ठीक है। अब इसी सेंटेंस को अगर हम Past Perfect Continuous Tense में देखते हैं तो इसी सेंटेंस को मैं लेकर कन्वर्ट करती हूँ। पहले, पहले हम फॉर्मूला देख लेंगे। Subject plus had plus been plus verb with I N G plus since या फॉर प्लस टाइम। अब यहाँ पर एक अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपको कंडीशन थी आई you we दे के साथ आपको have use करना है, ही she it के साथ हैज़ यूज़ करना है, पर यहाँ पर कोई भी सब्जेक्ट आ जाए आपको सिर्फ और सिर्फ हैड का इस्तेमाल करना है पास्ट टेंस में। तब यहाँ पर मैं आई सब्जेक्ट ले रही हूँ, अब चाहे जो भी सब्जेक्ट ले, he she it I you we they, आपको हैड ही लगाना है उसके साथ, ठीक है। मैं यहाँ पर हैड ले रही हूँ, उसके बाद में जैसा कि फॉर्मूले में है बीन, then मैं टीच को I N G लगाकर we four बना दूंगी। I have, I had been teaching, uh, for four years. मैं चार सालों से पढ़ाती आ रही थी, ठीक है। यहाँ पर ये बताया गया है कि पास्ट से में कोई काम होता आ रहा था, यानी पास्ट में कोई काम चलता आ रहा था। जैसे कि मैं पास्ट में पढ़ाती आ रही थी, इसका मतलब ये नहीं है कि ये काम अभी भी प्रेजेंट में भी चल रहा है, मैं अभी भी पढ़ा रही हूँ, ये नहीं है, ठीक है। I had been teaching for four years, मैं पिछले चार सालों में पढ़ाती आ रही थी, ठीक है। ये सेंटेंस था हमारा Past Perfect Continuous Tense का। अब इसी को हम फ्यूचर परफेक्ट टेंस में, अ, अ, Perfect Continuous Tense में अगर हम कन्वर्ट करें तो उसका फॉर्मूला है सब्जेक्ट प्लस will और shall plus have been plus verb with I N G plus since और फॉर प्लस टाइम। Will ग्रामेटिकली आई आई और वी के साथ हम शैल यूज़ करते हैं और दूसरे सब्जेक्ट्स के साथ हम विल का इस्तेमाल करते हैं। इसी के साथ साथ इसका और एक कंडीशन है, लोअर पॉसिबिलिटी में हम शैल का इस्तेमाल करते हैं और हायर पॉसिबिलिटी में हम विल का इस्तेमाल करते हैं। अगर आप नहीं इस्तेमाल करना चाहे चाहते हैं तो इट्स कम्प्लीटली ओके, आप विल का भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर मैं लिख रही हूँ आई, मैं यहाँ पर हायर पॉसिबिलिटी में लिख रही हूँ, मुझे विल यूज़ करना है इसलिए मैं विल का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो शैल भी यूज़ कर सकते हैं। आई विल हैव बीन. अब यहाँ पर भी एक बात अच्छी है कि आपको सब्जेक्ट में कोई कंडीशन नहीं है, चाहे चाहे I, you, we, they, he, she, it, कोई भी सब्जेक्ट आए आपको हैव का ही इस्तेमाल करना है। I have, I will have been teaching for four years, यानी मैं आने वाले चार सालों में पढ़ाती आ रही होंगी, यानी मैं फ्यूचर में कंटिन्यूटी का बता रही हूँ, ठीक है, यानी कोई काम फ्यूचर में होता आ रहा होगा, ठीक है। मैं I will have been teaching for four years, मैं अगले चार सालों में पढ़ाती आ रही होंगी, ठीक है। फ्यूचर परफेक्ट टेंस हमको ये बताते हैं कि कोई काम फ्यूचर में चल रहा होगा, चलता आ रहा होगा, ठीक है। तो इन टेंसेस से हमको ये पता चलता है कि कोई काम होता आ रहा है किस वक्त से, यानी हमको उसके साथ साथ अब टाइम भी पता चलता है। जैसे यहाँ पर मैंने बताया कि मैं अगले चार साल पढ़ाती आ रही होंगी, मैंने यहाँ पर टाइम भी मेंशन किया कि मैं अगले चार चार साल पढ़ाती आ रही होंगी, ठीक है। मैं चार सालों से पढ़ाती आ रही हूँ, मैं चार सालों से पढ़ाती आ रही थी, मैं चार सालों से पढ़ाती आ रही होंगी, ठीक है। तो ये TensesPerfectContinuousTense हमको ये बताते हैं कि कोई काम चलता आ रहा है। इसी के साथ साथ वो हमको टाइम भी मेंशन करते, टाइम भी बताते हैं कि कोई काम कब से चलता आ रहा है, ठीक है। तो आज हमने सीखा परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंसेस, जिनकी तीनों टाइप हमने देखी, past perfect continuous tense, present perfect continuous tense and future perfect continuous tense. Hope this will be helpful. Thank you for watching.